एक ऐसी गलती एक नया एक्टर आर्टिस्ट क्या करता है कि वो अच्छा एक्टर होने के बाद भी काम नहीं कर पाता या कंसिस्टेंसी नहीं रख पाता, लगातार काम नहीं कर पाता।
वहाँ पर वो जिन का जो है वो एक हमारा बना हुआ है कि <laughs> मेरे आका। मैंने कहा ये तो बहुत ही भद्दा हो जाएगा, मतलब वो जो है ना आ, क्या कहते हैं, मुझे बड़ी शर्म आ जाएगी।
हम्म
जैसे आपके इंस्टीट्यूट में इतने सारे बच्चे स्टडी करके अब जो स्ट्रगल करेंगे तो एक खास तरह का एक कॉन्फिडेंस जो है ना लेके चलेंगे वो और उनको हेल्प मिलेगी उससे।
हम्म राइट, उनको समझ होगी। अगर आप अपने शहर में अपने घर में रहते हुए प्रैक्टिकली एक्टिंग सीखना चाहते हैं, सिंगिंग सीखना चाहते हैं, फिल्म राइटिंग सीखना चाहते हैं या फिल्म डायरेक्शन, तो कॉल करें 8433666618 पर। Hello friends, welcome to Filmy Funday join films dot com. मैं हूं आपका अपना Virendra Rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google join films YouTube channel. Visual medium जिस तेजी से आगे बढ़ रहा है उस तेजी से मौके भी बढ़ रहे हैं। आज जहां देखें वहां पर आपके लिए चांस है। ओटीटी प्लेटफॉर्म है, टीवी सीरियल्स के बहुत सारे चैनल्स हैं, यूट्यूब है, सिनेमा है, बहुत कुछ अवेलेबल है। यहाँ तक कि अपनी रीजनल लैंग्वेज में भी बहुत काम होने लगा है। तब भी आप सोचते हैं आज चांस कैसे मिलेगा। सोच के देखिए एक ऐसे दौर की बात जब ये सब कुछ था ही नहीं, मौके बिल्कुल थे ही नहीं, बल्कि तलाशने पड़ते थे, ढूंढने पड़ते थे, बहुत इंतजार करना पड़ता था। और तब के कलाकारों ने कैसे ऐसे काम किया होगा कि आज उनके पास चांस ही चांस है, मौके ही मौके हैं, बहुत सारा काम है। ये सब शेयर करने के लिए मेरे साथ बहुत ही अच्छे कलाकार, बहुत ही अच्छे इंसान और जो टीवी इंडस्ट्री, फिल्म इंडस्ट्री और ओटीटी प्लेटफॉर्म पर लगातार काम कर रहे हैं, Ashok Lokhande ji. Welcome to join films sir.
Thank you, thank you Virendra.
तो सर बहुत दिनों बाद JoinFilms के चैनल पे हम लोग मिले हैं, है ना। तो आज आपसे जानना मैं ये चाहता हूँ, जो मैंने कहा शुरू में कि अब तो मौके दिखते हैं, मौके होते हैं। जब आपने शुरुआत की होगी सर, वो हिम्मत कहाँ से लाए थे?
<laughs> अरे यार बहुत बहुत डिफ़िकल्ट था वो दौर। आ, लेकिन मुंबई में लैंड होने के लिए एक मैं लकीली अच्छे सिचुएशन में था, लेकिन वो सिचुएशन छः महीने से ज़्यादा नहीं चली।
हम्म, हाँ,
एक सीरियल थी मृगनयनी, जब मैं रेपर्टरी में था दिल्ली में तो मुझे किसी ने बताया था कि मेरे बारे में वहाँ पर अमोल पालेकर सोच रहे हैं एक कैरेक्टर देने के लिए।
हम्म,
तो मैं रेपर्टरी कंपनी में नौकरी कर रहा था, वहाँ तो मतलब प्लेस होते हैं।
हम्म,
तो सारे दोस्त ने कहा कि अरे ये तो बहुत अच्छा चांस है। तो आ, मैंने कहा अभी कैसे अप्रोच किया जाए। तो उन्हीं दौरान वो पालेकर साहब आए थे, उनको थोड़ा सा रूमानी हो जाओ यारो, इस इसका स्क्रीनिंग था।
हम्म, हम्म,
तो मैं मिला, तो उन्होंने कहा मैं तो तुम्हें ढूंढ रहा था।
तो मैं सीरियल में के लिए चला गया।
हो गई कास्ट।
उस समय सिर्फ दूरदर्शन ही था और कुछ था ही नहीं।
हम्म।
तो वहाँ पर गए, कास्ट तो हो गए। वैसे तो ऑडिशन भी नहीं रहता था वहाँ पर, जैसे किसी ने बोला, सजेस्ट किया कि ये अच्छे एक्टर है और ले लो, तो वो डायरेक्ट आप शूटिंग में मिल रहे हो, उसमें कोई यही नहीं।
ठीक।
और उसके लिए फिर मैंने वृंदावन लाल वर्मा की जो है जो सीरियल अपना ये थी नॉवेल मृगनयनी, उसको मैंने पढ़ा।
उसको पढ़ा।
उसके लिए मतलब पुरानी दिल्ली में गया किसी लाइब्रेरी में, तो वहाँ जाके पढ़ा। और बाद में मुझे पता चला कि मैं जब बम्बई में शूटिंग कर रहा था, वो नॉवेल के बारे में मुझे ही पता है, बाकी कोई एक्टर को पता नहीं, सिर्फ पालेकर को पता है, प्रोड्यूसर को पता है, writers को पता है।
हम्म।
लेकिन मुझे एडवांटेज था और चूँकि एनएसडी में काफ़ी सारी चीज़ें कैरेक्टर के अलावा भी क्या परिवेश है, बहुत सारी चीज़ें डिटेलिंग होती है, तो मेरे लिए वो नॉवेल बहुत ही आ, क्या बोलते हैं फ्रूटफुल रहा।
पूरा डिटेलिंग में होता है।
तो मैं तो मैं मेरे लिए कोई बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं हुआ था वैसे शूटिंग करने में, कैरेक्टर पहली शूटिंग करने में, कैरेक्टर करने में।
हम्म। पहली शूटिंग करने में। हाँ।
और वो पॉपुलर भी हुआ क्योंकि लोगों के पास चॉइस ही नहीं थी, उनको वो देखना ही पड़ता था वो सीरियल, तो वो उसका और अच्छा ही लगता था वो।
हम्म। और इतना कम था कि वो अच्छा ही लगता था। <laughs> हाँ।
अभी <laughs> अगर आज वो सीरियल तो कोई पता नहीं, कोई देखे ना देखे, कोई उसकी गारंटी नहीं है। लेकिन उस समय और नॉवेल पर बनती थी ना, तो स्टोरी अच्छी रहती थी और अच्छी भी बनी थी। तो वो मेरे कुछ दिन चले गए अच्छे वहाँ पर, छब्बीस एपिसोड हुए और वीकली एपिसोड्स होते थे। तो उसके बाद फिर पालेकर साहब ने प्ले शुरू किया, पगला घोड़ा बादल सरकार का, तो इमीडिएट जो है ना वो प्ले शुरू हो गया, तो मैं बहुत ही अच्छा रहा मेरा। तो उसमें भी काफ़ी दिन चले गए और लेकिन उसके बाद फिर दूरदर्शन में सीरियल बंद हो गए।
हम्म।
वो कुछ केस चला, कुछ करप्शन का ये कुछ प्रॉब्लम था प्रसार भारती का, तो वो सीरियल बंद हो गए, काम मिलना बंद हो गया। और ये प्राइवेट चैनल जी वो तो आए भी नहीं थे उस समय। उस समय जो हमारी हालत ख़राब हो गई। मेरे साथ थे मतलब उस समय इरफान थे और इदरीस थे मेरे दोस्त, और आ, कुछ मेरे सीनियर्स थे, हरगुजीत हो या ईशान हो, बहुत सारे जो लोग थे ना, इवन संजय तो बाद में आया।
हम्म। हम्म।
तो वो हमने बहुत बुरे दिन काटे मतलब।
मतलब ये ऐसे हुआ जैसे कि एकदम वो छप्पन भोग वाली थाली खाई, उसके बाद एकदम भूखा बैठा एक्टर।
<laughs> उसके बाद और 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 गलतफहमी ये हुई थी, आ, मुझे नवनीत निशान ने कहा था कि अशोक भाई आपकी तो निकल पड़ी सीरियल, और मुझे भी लगा मेरी निकल पड़ी।
हाँ। हाँ। हाँ।
लेकिन निकल पड़ी का ये मतलब नहीं कि आप सीरियल लोग दुनिया देख रहे हो और मैं घर में ही हूँ, पता ही नहीं कि कौन मेकर्स हैं।
हाँ।
कौन प्रोड्यूसर्स हैं, कौन क्या बोलते हैं, कैसे आपका चयन होता है, कहाँ पर काम हो रहा है, कहाँ पर फिल्में बन रही है, कहाँ पर, और सीरियल तो एक हाथ दो ही बनता था उस समय। उसी समय शायद नुक्कड़ भी चल रहा था तो, तो वो जो है खानदान नुक्कड़ उस तरह से, हाँ उड़ान चल रहा था ये, तो कुछ पता ही नहीं था।
राइट।
और कैसे अप्रोच हुए इतने बम्बई शहर में, खुद बम्बई पता नहीं क्या है, सिर्फ फिल्म सिटी आज जाते थे, शूटिंग करके आते थे बस।
हम्म
और वो डिफ़िकल्ट होता था। तो फिर कोई आ, कोई एनएसडी का ही कोई है दोस्त कोई वर्कशॉप कर रहा है तो एक दिन आ जा, तो वहाँ से कुछ कमा लिए, फिर वहाँ से कुछ कुछ दिन निकल गए, फिर कई छोटा मोटा रोल बड़े सीरियल में, फिर एक चाणक्य भी सीरियल चालू हो गई, तो चाणक्य में भी हमने कुछ किया, तो वो एक वो भी सपोर्टिव रहा।
हम्म।
लेकिन चाणक्य के बाद फिर दो तीन साल हमने बहुत बहुत बुरे दिन बिताए, और उसके बाद फिर ये प्राइवेट चैनल चालू हो गए, फिर धीरे धीरे काम मिलना चालू हो गया और फिर वैसा हमारा गाड़ी शुरू हो गई।
गाड़ी शुरू हो गई। तो ये जो बीच बीच में रुकावट के लिए खेद आता था, तो तब आप क्या सोचते थे?
हम्म।
क्या कभी-कभी मन करता था कि ये प्रोफेशन मेरा साथ देगा या फिर यही करना है? तब आपकी मनोस्थिति क्या होती थी?
पता नहीं वीरेंद्र, वहाँ पर उस समय जो है, चूँकि हम एनएसडी से आए थे तो घर में जो है ना सारा <laughs> बाय बाय करके आए थे कि एनएसडी में जाएंगे और उसके बाद जो भी होगा देखा जाएगा।
ये हम्म,
और उस समय एज भी ऐसी होती है कि एज में जो है ना हमको पता ही नहीं चलता, वो अज्ञानता में जो है ना बड़ा एक कॉन्फिडेंस रहता है, अज्ञानता का कॉन्फिडेंस, पता ही नहीं कि आज जाने क्या होगा रामारे टाइप जो है ना, अब चल रहे हैं और चल रहे हैं, इधर उधर से किसी दोस्त के यहाँ पर जाके खाना खा लिए, कोई सब चलता है।
वो अच्छा था। हाँ हाँ हम्म, और सब चलता है।
मतलब हम तो इदरीस इरफान हम जो है ना <laughs> वो एक दोस्त के यहाँ पर रहते थे, हर शाम जो है ना खाना खाते थे।
हाँ,
फिर कोई कोई इदरीस कोई सीरियल में काम कर, फिल्म में काम करता था, वो पैसे लाता था, फिर कोई दूसरा लाता था, तो वो ऐसे बार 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 चलता था। और कैसे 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 जो है ना वो चलता था काम।
मतलब सांझा चूल्हा चल रहा था। हाँ,
तो और फिर एक टाइम आ गया, फिर काम मिलना शुरू हो गया लोगों को प्राइवेट चैनल्स में। और उस समय जो है फिर इरफान की मिसेज जो है ना वो अपना राइटिंग करने लगी, फिर एक बड़ी सीरियल हो गई, फिर उसमें फिर एक एक करके सारे लोग जो है ना सेट होने लगे।
सब लोग सेट हो गए।
फिर सबने अपना छोटे छोटे घर भी लेना चालू कर दिया। उस समय फ़ोन की बड़ी दिक्कत रहती थी कि एम टी एल में जाके फ़ोन कैसे तो भी लगवाया जाए, फिर फ़ोन के लिए और सिक्का डालते रहो।
हम्म हाँ, नहीं तो वो सिक्का डालते रहो और वो
और ये फिर बाद में वो पेजर भी आ गए।
हाँ।
पेजर तो मैंने खैर लिया नहीं, लेकिन हमारा फ़ोन पर बहुत ये था कि किसी एम पी एम एल ए की कोई चिट्ठी लेके आए और कोई फ़ोन घर में लग जाए तो ए, एक दिन वो इदरीस के घर फ़ोन लगाना, तो हम सारे लोग इतनी खुशियाँ मनाए। और <laughs> जो है ना फ़ोन पर किसी का फ़ोन आता था तो बुलाया जाता था, आसपास ही रहते थे कि भाई तेरा फ़ोन आया ये वो।
अरे
तो उसके पहले तो हम वो पीपी नंबर होता था ना, किसी को देते थे, पड़ोसी का नंबर, तो वहाँ पर जो है ना बहुत बहुत उनको गुस्सा आता था कि इनको बार बार बुलाना पड़ता था।
पीपी हाँ, पड़ोसी का नंबर। राइट। तो अभी आप लोग सोचते हैं कि यार Film Industry में जाएंगे तो स्ट्रगल करनी पड़ेगी, लेकिन स्ट्रगल की इंतहा सोचिए कि <laughs> फ़ोन के लिए भी स्ट्रगल करना पड़ा था, मतलब एक कम्युनिकेशन के लिए भी स्ट्रगल करना पड़ा।
हाँ, और देखिए ना कितना मतलब वो है, तो बहुत डिफ़िकल्ट होता था।
<laughs> ठीक है,
कभी कभी तो है वो एम टी एन ने ही कुछ ऐसे व्यवस्था कर दी थी कि आप वहाँ पर मैसेज रखो और फिर कोई फ़ोन करेगा तो आपको बताएगा किस किस का फ़ोन है।
मिल जाएगा।
फिर हमारा एक दोस्त था बैंक में, वो ऑपरेटर ही बन गया था, वो बैंक में क्लर्क था, श्रीकांत नाम का, बैंक ऑफ इंडिया।
राइट राइट बिल्कुल। हम्म, तो सब दोस्तों का
तो एक दोस्त समझो मड आइलैंड में है तो वो उसको बता देगा, सुनो अशोक को बोलो मैं मड आइलैंड में हूँ, यहाँ पर शूटिंग कर रहा हूँ, तो तू वहाँ पर आ जाना। तो वो मुझे उसको फ़ोन करना पड़ता था कि अच्छा वो वहाँ, तो फिर वहाँ पर चले जाए कैसे। तो ऐसे हमारा जो है ना चलता था स्ट्रगल।
काम हो जाए। लेकिन आज आपने फिल्में कर ली, ओटीटी भी किया आपने और सीरियल्स वगैरह काफ़ी किए।
हम्म, हम्म,
खासतौर से मैं सीरियल्स पे आऊँगा। सीरियल्स में बहुत मुश्किल होता है एक एक्टर के लिए खुद को रजिस्टर करवाना, खुद को नोटिस करवाना, और वो आपने किया दिया और बाती में, है ना?
हम्म।
तो वो जो रजिस्टर किया वो एक स्पेशल तैयारी थी, कैरेक्टर का कुछ ऐसा दम था, या क्यों ऐसा हुआ कि वो रजिस्टर बहुत ज़्यादा हुआ?
आ, वो दयाबाती के वैसे पहले भी मैंने कुछ दो तीन रोल काफ़ी फेमस हो गए थे, जिसमें एक सांस था, सूरी साहब का, वो रोल बहुत फेमस हो गया था।
हाँ, सांस, हाँ।
और उसके पहले भी कुछ एपिसोड्स इरफान ने डायरेक्ट किए थे, बनेगी अपनी बात, और उसमें एक ये था सबका ले इंस्पेक्टर, और इरफान ने काफ़ी स्टडी किया था उसका, और उसने मेरे साथ काफ़ी काम किया था डायरेक्ट करने के पहले।
हाँ, बनेगी अपनी बात। हम्म, हम्म।
उसने, इरफान ने जो कुछ एपिसोड डायरेक्ट किए वो मेरे मेरे लिए ही किया ऐसा लगा, तो वो कैरेक्टर बहुत फेमस हो गया था।
अच्छा।
उसके बाद फिर जस्ट मोहब्बत आया, और फिर जस्ट मोहब्बत के बाद फिर सांस आया, फिर सांस के बाद आया सोनपरी, और सोन सोनपरी में बहुत बहुत ज़्यादा फेमस हो गया।
सोनपरी में भी आपका कैरेक्टर बिल्कुल वो बहुत बहुत हाँ।
तो आपने तो दिया बाती के बारे में पूछा, तो दिया बाती एक काफ़ी गैप के बाद मिला था मुझे दिया बाती। बीच में बहुत सैटरडे सस्पेंस कोई है, कुछ ऐसे सीरियल्स रहते थे ना, तो ऐसे एपिसोडिक भी करते थे।
हम्म। हाँ।
और दिया बाती का, हाँ, उसके पहले लुटेरी दुल्हन भी किया था। तो दिया बाती का रोल मुझे मिला जो सुमित हैं, सुमित मित्तल, उनको सांस का सूरी साहब बड़ा पसंद आया था, तो उनको उन्होंने मुझे बुलाया सुमित ने, तो रोल मैंने एक्सेप्ट किया।
हम्म।
कभी कोई चॉइस भी नहीं थी कि एक्सेप्ट करना ही था तो किया। तो बिगिनिंग में जो है ना वो बहुत कम उसका ये था, कोई डायलॉग ही नहीं थे।
हम्म।
तो दोस्त मुझे चिढ़ाते थे, तेरा मैं चुप रहूंगी कैरेक्टर है। <laughs> तो चुप चुप ही रहता था, बस थोड़ा सा कुछ बोल दिया, ये कर दिया, तो एक दो सीन ठीक लगे। फिर धीरे धीरे अब सीरियल में जो है ना इवॉल्व होता है। सीरियल में एक मेन ऑब्जेक्टिव रखते हैं कि ये सीरियल एक लड़की है जो अनपढ़ फैमिली में जाती है, उसके बाद आ, उसका ड्रीम रहता है कि आईपीएस ऑफिसर बनना, फाइनली वो आईपीएस ऑफिसर बन जाती है, एक मोटी मोटी स्टोरी रहती है, लेकिन बीच में कैसे भरे तो वो वो डिपेंड करता है कि कैसे स्किल है, कैरेक्टर्स कैसे, केमिस्ट्री कैसे पल्प हो रही है, वहाँ पर कैसे हुआ।
हम्म। राइट, और कौन सा कैरेक्टर उठ के जाए।
तो लकीली जो है ना वो वो कैरेक्टर उनको अच्छा लगने लगा कि वो कैरेक्टर बैलेंस करता है।
हम्म।
फिर टाइम टू टाइम वो ह्यूमर भी होता है, फिर कभी कभी इमोशनल भी ये करता है।
हम्म।
तो अब हम सारे हम इक्विप्ड थे ऑलरेडी, तो कुछ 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 सीन चले तो फिर राइटर को जो है ना फिर सीरियल जैसे ही उसको एक्सटेंशन मिलता है तो प्रोड्यूसर्स की भी उम्मीदें बढ़ जाती है कि ये सिर्फ 500 एपिसोड तक का सीरियल नहीं है, उसको हम थोड़ा और भी बढ़ाएंगे।
हम्म। तो कैरेक्टर्स को भर
तो फिर वहाँ तो कैरेक्टर्स जो है ना फिर धीरे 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 फिर बाद में तो इतना ज़्यादा हो गया कि वो परफॉर्मेंस इतना अच्छा हुआ, इवन नीलू जी का और सारे लोग इतने अच्छे कर रहे थे, तो और वो house hold character hold house hold होने लगा और विद इन अ सिक्स मंथ वो सीरियल टॉप पर पहुंच गया।
सभी का नहीं, सभी का नहीं,
और वो टॉप पर पहुंच जाने के बाद जो है ना सारा चैनल, फिर सारे क्रिएटिव, फिर सारा दिमाग, और उनकी जो मिसेस है शशि जी, हाँ, वो भी राइटर में, राइटिंग में बहुत अच्छी है।
सब सब सब।
तो फिर वो एक ही मतलब एक स्पैन को और भी इंटरेस्टिंग कैसे बनाया जाए, फिर वो कैसे, हाँ हम्म,
मैंने इसलिए आपको इस सीरियल का एग्जांपल दिया क्योंकि बाकी जो है सोनपरी का भी मैं जिक्र करूंगा, लेकिन इसमें क्या हुआ था वो धीरे धीरे कैरेक्टर ने अपने जर्नी और पैर पसारने शुरू किए थे, जो मेरे लिए जानना बहुत ज़रूरी था कि भाई ये कैसे हुआ।
हाँ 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 और उसका इवेंचुअली वीरेंद्र ऐसा हुआ कि एक बार ऐसा हुआ कि भाबो बीमार पड़ गई, भाबो ज़बरदस्त बीमार पड़ गई और उसको हॉस्पिटलाइज करना पड़ा।
हाँ हाँ। हम्म।
और फिर वो तो मेन कैरेक्टर है, सेंट्रल कैरेक्टर है भाबो का, तो अभी कैसे किया जाए।
राइट राइट।
तो फिर एक बुजुर्ग और अथॉरिटी वाला मैं बचता हूँ, लेकिन मेरा कैरेक्टर वो नहीं है।
हाँ।
तो फिर तब भी उन्होंने भाबो के पूरे लाइंस मुझे दी, मतलब मैं भाबो बोलता था, वो सामने पढ़ता था और अपने हिसाब से उसको थोड़ा चेंज करके वो फिर आ, मतलब वो भी कैरी करना पड़ा मुझे, जबकि वो कैरेक्टर नहीं था।
चेंज कर पोर्ट्रे किया
लेकिन एक बार ऑडियंस को उसकी लत लग जाती है सीरियल की, तो वो कैरेक्टर जो है ना कि किधर भी उन, उनके डायमेंशन जा रहे हैं, एवरीथिंग वो जो है ना वो वो पॉजिटिव ही फॉल होती है उन पर।
नहीं था। करेक्ट, राइट, बिल्कुल।
तो वो न, वो बहुत अच्छा, हाँ हाँ, तो वो
तो उस वजह से भी वो अब सोनपरी में आपकी ऑडियंस ही डिफरेंट थी, है ना, वो टारगेट ऑडियंस ही डिफरेंट थी।
वो बहुत डिफरेंट थी एकदम बहुत, हाँ।
उनके बीच में अपनी जगह बनाने में अच्छे अच्छे आर्टिस्ट थोड़ा सा डर जाते हैं, चैलेंजिंग होता है बच्चों के बीच में, उसमें कैसे हुआ?
हम्म हम्म। वो बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा बेसिकली जो है ना, आ, ये रोल मुझे कुछ खास पसंद नहीं आ रहा था, क्योंकि हम हम चाहते थे कि बड़ा सीरियस टाइप जो रोल होना चाहिए, सीरियस करो तो ही अच्छा एक्टर साबित होता है।
हम्म। हाँ,
कॉमेडी को लोग जो है ना इम्पोर्टेंस नहीं देते, कितना भी कॉमेडी अच्छी करो ना तो इंडियन इसमें जो है ना बॉलीवुड में आ, उसका एक स्टेटस कोई उतना नहीं मानते, जबकि उसमें बहुत ज़्यादा टैलेंट लगता है।
लाइटली लेते हैं। हम्म।
तो हमने कहा यार ये कैसे होगा, तो दो हफ्ते मैंने कुछ बात ही नहीं की।
और लेकिन उस समय जो है ना बहुत ज़्यादा ये नहीं रहता, एक बार पसंद आया नीना गुप्ता और इनको कि नहीं अशोक ही करेगा, तो फिर मुझे दो तीन लोग शगुफ्ता ने कन्विंस कर लिया कि नहीं ये कैरेक्टर बहुत अच्छा है। और दूसरी साइमल्टेनियसली दूसरी भी सीरियल चल रही थी, वहाँ तो तुम सीरियस कर रहे हो ना तो ये भी करो, तो मजाक मजाक में ले लिया।
चल। हम्म।
लेकिन फिर मुझे क्या लगा बड़ा स्टॉक कैरेक्टर है, वहाँ पर वो जिन का जो है वो एक हमारा बना हुआ कि <laughs> मेरे आका, मैंने कहा ये तो बहुत ही भद्दा हो जाएगा, मतलब वो जो है ना आ, क्या कहते हैं, मुझे बड़ी शर्म आ जाएगी, मैं नहीं करूँगा।
हम्म। हम्म।
तो इस तरह से तो मैंने मोल्ड किया उसको और एज if बच्चों का बहुत ही करीब का दोस्त बना दिया उसको उसको और उसकी जो क्या जो है ना उसकी उसकी जो डिफ़िकल्टी है, उसकी इमोशनल प्रॉब्लम है, उसके साथ जो है ना उसको टच करवा दिया।
फ्रेंडली उसको बिल्कुल।
तो बच्चों को जो है ना बहुत ही क्या बोलते हैं एक मैग्नेट की तरह बच्चे खींचा है उस उस एटीट्यूड की वजह से।
हम्म। हम्म।
तो वो एक तरह से वो जिन भी था, एक तरह से उनका दोस्त भी था, एक तरह से वो सुपरनैचुरल जो है वो एक larger than life supernatural एक बाहर की शक्ति वो भी था।
पावर भी रखता था।
और बच्चों की जो डिज़ायर होती है कि मेरा सारा होमवर्क जो है ना कोई दूसरा करे तो कितना मज़ा है, या कोई मैच जो है ना हमको जिता दे कोई तो मज़ा आ जाए, तो उसी टाइमिंग में वो आ जाता था।
हम्म।
तो वो बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं उसका अट्रैक्शन हुआ, बच्चों को प्यारा लगने लगा और ऐसा लगा यही हमारा तारणहार है।
राइट।
तो और वो सीरियल लंबा चला, वो छः साल, साढ़े पाँच छः साल चला। तो उस दौरान के बच्चे जो है ना अभी काफ़ी बड़े हो चुके हैं और बहुत सारे चैनल्स में क्रिएटिव्स वगैरह हैं, और वो कभी भी मेरा ऑडिशन जाता है तो उनको वो याद आता है कि अरे हाँ ये तो अल्तू अंकल है।
हाँ। ये हमारा बचपन वाला कनेक्शन है।
तो मेरे बहुत ज़्यादा जो है ना कास्टिंग जो है उसमें जो है ना बड़ा मतलब फेवरेबल हो जाता है कि उनको पता है कि बचपन से देखा है।
राइट।
इवन उसके पहले जश्न मोहब्बत भी था, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग कैरेक्टर था।
जस्ट मोहब्बत। राइट।
तो कुछ इस तरह के जो कैरेक्टर्स जो थे बच्चों के साथ जो है ना बहुत ज़्यादा क्या बोलते नज़दीकियाँ बढ़ गई थी। तो उनके लिए उनके अभी भी लोग मिलते हैं तो बोलते हैं हमारे बचपन की पूरी जो इमेजिनेशन है, हमारा जो पास्ट है, नॉस्टैल्जिया है, वो आपके साथ काफ़ी बंधा हुआ है। तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि चलो।
काफ़ी बंधा तो वो बंधा ही रहेगा और आप ऐसे एंटरटेन करते रहेंगे।
<laughs>
लेकिन बस अब इतना जानना चाहता हूँ कि इतना आपने देखा है, अलग-अलग दौर में काम किया है, बहुत कुछ बदलते हुए देखा है आपने। एक ऐसी गलती एक नया एक्टर आर्टिस्ट क्या करता है कि वो अच्छा एक्टर होने के बाद भी काम नहीं कर पाता या कंसिस्टेंसी नहीं रख पाता, लगातार काम नहीं कर पाता?
हाँ, वो वो शायद उसकी कुछ अपने प्रति एक गलतफहमी, एक धारणा बना लेता है कि वो बहुत अच्छा है, वो हो सकता है वो अच्छा भी हो, लेकिन उसके साथ साथ उसने देखना चाहिए कि अभी क्या चल रहा है, मतलब हम यहाँ का फॉर्मेशन कैसा है सोसाइटी का, स्पेशली इंडस्ट्री का क्या ये है, उनकी क्या डिफ़िकल्टीज़ हैं, आ, रोल तो बहुत सारे होते हैं, आपको लेने के बाद उनके लिए कितना कंफर्ट, आपके लिए कैसे आप कंफर्ट जोन देखते हैं, वो भी कंफर्ट जोन देखते कि आप कैसे मतलब उनके साथ मैच करोगे, क्योंकि लाखों करोड़ों रुपए भी लगे रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो उनका एटीट्यूड, बिहेवियर और उनकी जो अपेक्षा है वो पूर्तता ना होने की वजह से उनका जो एरोगेंस आता है कि मैंने तो ये साबित किया था, मेरा तो इतना डिज़र्व करता हूँ, फिर तुमने उसको क्यों लिया, उसको क्यों लिया।
हम्म,
सबके अपने अपने रीजंस होते हैं, तो वो सबको समझ के अगर चले तो मुझे नहीं लगता कोई किसी को मतलब दिक्कत होगी काम के लिए।
दिक्कत है
तो वो एटीट्यूड जो है ना वो थोड़ा सा हमारे बहुत सारे हमारे दोस्त हैं, अभी क्या नाम ले, तो वो हो जाता है किसी किसी का।
मेंटेन।
तो बहुत सारे लोग यहाँ से चले भी गए छोड़ के, और जो यहाँ पर भी हैं तो फिर वो एक समय कमा लिया है तो वो अपने इसमें रहते हैं, एक आध रोल करते हैं।
हम्म, उसके बाद
तो पास्ट में भी थे राजकुमार साहब जो है ना, वो अपने अंदाज में जीते थे और वो लेकिन उनका चल गया।
हाँ, वो है, उनका
लेकिन अभी बहुत एक के बाद एक जो है ना बैचेस आ रही है और बहुत टैलेंटेड लोग आ रहे हैं और स्टडी करके आ रहे हैं।
बहुत
जैसे आपके इंस्टीट्यूट में इतने सारे बच्चे स्टडी करके अब जो स्ट्रगल करेंगे तो एक खास तरह का एक कॉन्फिडेंस जो है ना लेके चलेंगे वो लोग और उनको हेल्प मिलेगी उससे।
हम्म, राइट, उनको सब हो
आ, तो मैंने देखा काफ़ी अच्छे बच्चे हैं और पहले ऐसा नहीं था, तो वो लोग अपने छोटे से शहर में वहाँ का हीरो बन के या किसी दूसरे इंस्टीट्यूट में आके तो वो थोड़ा बहक जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए।
वो हो जाता है। Right, thank you Ashok ji, thank you very much.
हाँ,
बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत बढ़िया।
बहुत बहुत शुक्रिया वीरेंद्र।
हर बार बात करता हूँ तो कुछ नई बातें निकल के आती हैं। जो इस वीडियो की खास बात है वो ये है कि देखिए, आप कलाकार तो अच्छे रहिए, लेकिन उसके साथ साथ आपका बिहेवियर, एटीट्यूड भी अच्छा रहना चाहिए। आती हुई बदलती चीज़ों को अडेप्ट करते रहना चाहिए, क्योंकि ये दौर वाकई आपको साबित कर सकता है पहले, लेकिन खुद को साबित करना बहुत बहुत ज़रूरी है। आपने इस वीडियो से क्या सीखा, क्या समझा, और अशोक जी का कौन सा ऐसा रोल है जो आपको टच करता है, जो आपको बचपन की यादें दिलाता है या कोई और यादें दिलाता है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगले वीडियो में फिर से मिलता हूँ, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।